नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आज का हमारा टॉपिक है सर्दियों में इस पानी को पीने से शरीर की सौ से ज़्यादा बीमारियाँ जड़ से ख़त्म हो जाती हैं। जी हाँ, यह है आज का हमारा टॉपिक आप सभी के लिए। दोस्तों, आज हम आपके लिए जो टॉपिक लाए हैं वो एक ऐसे पानी को पीने के बारे में है जो आपको बहुत ही फ़ायदा पहुंचाएगा। अगर ये पानी सर्दियों में पिया जाए तो किसी अमृत से कम नहीं होता है। आइए जानते हैं कैसे। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अदरक के पानी का। अदरक को वैसे तो ज़्यादातर हम मसाले के रूप में प्रयोग करते हैं और इसका ज़्यादातर सर्दियों में ही प्रयोग किया जाता है। अगर आप अदरक के पानी को हर रोज़ अपनी दिनचर्या में शामिल कर लेते हैं तो फिर इसके फ़ायदे देखकर आप भी चौंक जाएंगे। मोटापा को ये घटाता है। अगर आप अपना वजन कम करने के लिए जिम ज्वाइन करने की सोच रहे हैं तो एक बार अदरक के पानी का ज़रूर सेवन करें। इस पानी को पीने से आपका मेटाबॉलिज्म बिल्कुल सही रहता है, जिससे हमारा फैट तेज़ी से बर्न होता है और हमारा वजन कम हो जाता है। इसके अलावा ये डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है। अगर किसी को शुगर यानी डायबिटीज़ की समस्या हो तो अदरक के पानी को पीने से शुगर कंट्रोल में रहती है और साथ ही जिन लोगों को शुगर की समस्या नहीं है, फ्यूचर में शुगर होने की पॉसिबिलिटीज़ बहुत कम हो जाती हैं। इसके साथ साथ ये मांसपेशियों के दर्द से राहत देता है। कई लोगों को मसल्स पेन बहुत ही ज़्यादा होती है, लेकिन अदरक का पानी पीने से शरीर में ब्लड सर्कुलेशन और जिससे मसल्स रिलैक्स रहती हैं और मांसपेशियों के दर्द से राहत मिलती है। पाचन को सही करता है ये। जी हाँ, कई बार हम खाना खाते हैं मगर खाना सही ढंग से पच नहीं पाता है, जिससे हमें बहुत सारी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। ऐसे में हम अगर अदरक के पानी का सेवन हर रोज़ करें तो इससे हमारा पाचन तंत्र सही रूप से कार्य। ऐसे में अगर हम अदरक के पानी का सेवन हर रोज़ करें तो इससे हमारा पाचन तंत्र सही रूप से कार्य करता है और इस पानी को पीने से खाना भी सही ढंग से पच जाता है, क्योंकि अदरक का पानी हमारे शरीर में डाइजेस्टिव जूस को बढ़ा देता है। सिर दर्द से राहत देता है। जी हाँ, सिर दर्द की समस्या होने पर अगर अदरक के पानी का सेवन करें तो हमें सिर दर्द में बहुत ही आराम मिलता है। पिंपल्स की समस्या को भी ये दूर करता है। अदरक का पानी पीने से हमारे शरीर में से सारे टॉक्सिन्स बाहर निकल जाते हैं, जिससे हमारा ब्लड साफ हो जाता है और इससे पिंपल्स की समस्या नहीं होती है। सीने की जलन को ये कम करता है। कई बार खाना खाने के बाद सीने में जलन होने लगती है। ऐसे में अगर आप खाना खाने के आधे घंटे बाद अदरक के पानी का एक एक कप सेवन करें, ऐसे में अगर आप खाना खाने के आधे घंटे बाद अदरक के पानी का एक कप सेवन करें तो आपका खाना भी हजम हो जाएगा, साथ ही आपको सीने में जलन भी नहीं होगी, क्योंकि इसके पानी से बॉडी में एसिड कंट्रोल में रहता है। कैंसर की संभावना को ये दूर करता है। अदरक में एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। अदरक के पानी का सेवन करने से यह ब्रेस्ट, स्किन, प्रोस्टेट, कोलन इत्यादि कई तरह के कैंसर से बचाव करता है आपका। इसके अलावा ये इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है। अदरक में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जिससे हमारे शरीर में इम्यूनिटी पावर यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद मिलती है, जिससे हमें रोगों से लड़ने की ताकत मिलती है और हमें जल्दी सर्दी जुकाम नहीं होता है, नहीं हमें वायरल बुखार की समस्या का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।